नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तारीख आज आपकी है 22 जनवरी 2022 की और मैंने आपको MEETING के संबंध में बताया था कि आपकी MEETING होने वाली जो कि निरस्त कर दी गई थी, तो वो आपकी कंप्लीट सफलतापूर्वक हो चुकी है। उसी के संदर्भ में ये विज्ञप्ति जारी की गई है और ये विज्ञप्ति कल आपकी 21 तारीख को जारी की गई थी, आज 22 तारीख है। ये देखिए आप साइन में 21 तारीख आपको डेट भी देखने को मिलेगी। वैसे जो आपका किसी को संबोधित करते हुए लिखी जाती है आपका कोई एप्लीकेशन या ये विज्ञप्ति, तो तारीख उसमें ऊपर लिखी रहती है और इसमें नीचे लिखी है। और बाकी अगर देखेंगे तो परीक्षा आप 23 तारीख को ही होगी, दो पालियों में, किसी भी प्रकार से पोस्टपोन वगैरह नहीं होगी। बाकी वही सभी दिशा निर्देश दे रखे हैं। आपको प्र-, प्रमाण पत्र ले जाना है, किसी भी सेमेस्टर के अंक पत्र की मूल प्रति और जो भी आपने अपना प्रशिक्षण प्राप्त कर रखा है उसी के अकॉर्डिंग ले जाना है। सारी चीज़ें हमने आपको पहले ही क्लियर कर दी हैं। कोविड प्रोटोकॉल में आप मास्क जरूर लेकर के जाइएगा, जो कि इसमें क्लियर लिखा हुआ है, और सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह भी, और जो सैनिटाइज़र है वो है आपका। और अगर बात करें ग्लव्स की तो वो आपकी स्वेच्छा अनुसार होगा, वो इसमें बताया गया है। परीक्षा में 30 मिनट पहले पहुंचने का अवश्य प्रयास करेंगे, ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। और जो निःशुल्क बस की यात्रा है वो 22 से 24 तक आपकी जो है वो मान्य होगी। और उसके लिए एक्स्ट्रा फोटोकॉपी अगर आप बस से ट्रैवल करेंगे, वैसे तो बस से ट्रैवल मोस्टली लोग नहीं करते हैं, अपने ही साधन से जाते हैं, क्योंकि बस में वैसे भी इतना कोविड फैल रहा है तो बस से ट्रैवल करना सही नहीं होगा। तो कोशिश कीजिए अपने साधन से जाइए, अगर नहीं है ऑप्शन तो फिर आप जा सकते हैं। बाकी यहाँ पर अभ्यर्थी जो है उनको कैलकुलेटर, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, इसी सभी के बारे में लिखा हुआ है। और लास्ट में ओएमआर का मूल्यांकन नहीं होगा अगर आप किसी प्रकार से कोई सामग्री का यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं थंबनेल पे जो हमने न्यूज़ देखी कि हर जिले में जाएँगे दो पेपर, कौन बटेगा ये उसी दिन निर्धारित होगा। लखनऊ से जो है ये न्यूज़ निकली है प्रकाशित कि अध्यापक पात्रता परीक्षा में इस बार दो भिन्न फर्म जो है उन्होंने प्रश्न पत्र तैयार करवाया गया, उनसे जो है प्रश्न पत्र तैयार करवाया गया है। वहीं पेपर के भी दो सेट तैयार करवाए गए। पहले क्या हुआ था आपने देखा था न्यूज़ में जो पेपर लीक हुआ था कि फर्म जो है उसमें काफ़ी ढीला पोली हुई थी, तो इस बार क्या किया गया है, दो भिन्न फर्म जो है उनको अलग-अलग ठेका दिया, दिया ही गया है और साथ में पेपर के भी दो सेट तैयार करवाए गए हैं। और लेकिन परीक्षा के लिए जिले में कौन सा पेपर सेट जो है कोषागार से निकाला जाएगा, इसकी सूचना परीक्षा के दिन ही जो है वो दी जाएगी। इस संबंध में प्रमुख जे सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार जो है उन्होंने आदेश जारी कर दिया है। टीईटी 23 जनवरी को ही आयोजित किया जाना है। 28 नवंबर 2021 में टीईटी पेपर लीक होने के कारण रद्द कर दिया गया था, लेकिन इस बार सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग अतिरिक्त सतर्कता जो है वो बरत रही है। और टीईटी के दोनों पेपर सेट जो है कोषागार में रखे जाएँगे, लेकिन परीक्षा के दिन किसे निकालना है वो बाद में बताया जाएगा। बाकी जो दिशा निर्देश हैं वो हमने आपको।
तो ऊपर वाले नोटिफिकेशन में ऑलरेडी हमने सारी चीज़ें क्लियर कर दी। तो सभी को पेपर के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, अच्छे से अच्छा पेपर करके आइएगा और जो पेपर आपका कैंसिल हो गया था उसको एक बार अवश्य देख कर जाइएगा ताकि आपको ये क्लियर हो कि कैसे कैसे क्वेश्चन अब ट्रेंडिंग में जो है वो पूछे जा सकते हैं। क्योंकि ईवीएस सेक्शन आपने देखा कि अब ईवीएस के क्वेश्चन आप पूछ के जनरल नॉलेज के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। सेम चीज़ आपको संस्कृत का जो पोर्शन उसमें देखने को मिला था कि उसमें जो प्रश्न आए थे वो आपके थोड़े से हिंदी के भी शामिल कर दिए गए थे और उसमें आपको हिंदी के अर्थ देखने को मिल गए थे, यानी संस्कृत के हिंदी जो अर्थ हैं उसके संदर्भ में। मैथ का पोर्शन ज़्यादा कठिन नहीं था और बाल विकास या सीडीपी का क्वेश्चन आपने जो देखे वो अधिकतर जो पहले पैटर्न था उसी पर बेस्ड था। इंग्लिश का भी आपका जो लेवल था बहुत कठिन नहीं था, तो पेपर ओवरऑल ठीक था। तो सभी लोग अच्छे से अच्छा पेपर करिएगा, ढेर सारी शुभकामनाएं पेपर के लिए। तो यही था इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।